दूसरे प्रैक्टिस मुकाबले में भारत टीम को वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के हाथों 36 रन के बड़े अंतर से हार का सामना करना पड़ा और इसी हार के साथ भारत टीम की बहुत ज्यादा बेइज्जती हो रही है और भारतीय खिलाड़ी मुंह दिखाने के लायक नहीं बचे हैं। दोस्तों अभी चाहते हो भारत टीम इस बार T20 world cup का खिताब जीते, इस वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों इंडिया और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के बीच में दूसरा वार्मअप मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 168 रन बनाए 8 विकेट खोने के बाद 20 ओवर में, जिसमें डीआरसी शॉट ने 54 रन की पारी खेली 39 गेंदों में और वहीं निक हॉब्सन ने 64 रन की पारी खेली ताबड़तोड़ 41 गेंदों में। टीम इंडिया की ओर से अश्विन ने सबसे ज्यादा 3 विकेट चटकाए और हर्षल पटेल ने 2 विकेट चटकाई। भारतीय टीम इस लक्ष्य का पीछा करने के लिए मैदान पे आई तो भारतीय टीम के सभी बल्लेबाज फेल हो गए। हालांकि केएल राहुल ने जरूर ओपनिंग करते हुए 55 गेंदों पे 74 रन की पारी खेली। हार्दिक पांड्या ने 17 रन का योगदान दिया 19 गेंदों में। मगर दोस्तों भारतीय टीम के सभी बल्लेबाज फेल हो गए और इसी वजह से भारतीय टीम को 36 रन से दूसरे वारों मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। और दोस्तों सभी ने अनुमान लगा लिया है, अगर ऐसे ही भारतीय टीम की बल्लेबाजी चलती रही तो भारतीय टीम T20 world cup से ही बाहर हो जाएगा।